हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपांकर, आपका बहुत बहुत स्वागत है creativedipu चैनल पे। तो फ्रेंड फिर से आ गया एक नया वीडियो लेके। तो फ्रेंड आज इस वीडियो में देख सकते हो हमारा जो पास जो 4440 जो Audio Amplifier बोर्ड है, आज इस वीडियो में देखने वाला है ये जो Audio Amplifier बोर्ड है इसको किस तरह से वायरिंग मतलब किस तरह से कनेक्शन किया जाता है और ये जो बोर्ड है इसका साउंड किस तरह से है और कितना अच्छा है कि नहीं है, सब कुछ देखने वाला है इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, जिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को कर लो फटाफट से सब्सक्राइब और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे सिलेक्ट करो, क्योंकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाता है। चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ, तो फ्रेंड सबसे पहले ये जो बोर्ड है इसको पहले खोल लेते हैं। तो देख सकते हो ये फ्रेंड्स एक फोर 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 ट्रिपल फोर जीरो एक Audio Amplifier बोर्ड है। तो बहुत पॉपुलर है ये बोर्ड, मतलब बहुत अच्छा खासा साउंड देता है। और अभी हम लोग देखने वाले हैं किस तरह से वायरिंग है। ये हो गया हमारा मेन बोर्ड जो हमारा Audio Amplifier बोर्ड है ट्रिपल फोर ज़ीरो का, ठीक है। तो ये जो बोर्ड है इसके साथ मतलब FullWiring का कनेक्शन करने के लिए क्या क्या चीज़ का ज़रूरत होगा वो सबसे पहले देख लेंगे। तो सबसे पहले आप लोग को तीन पी सेट का ज़रूरत होगा, देख सकते हो ये पोटेंशियल मीटर। तो कौन सा कौन सा रेंज का ज़रूरत होगा यहाँ पे देख सकते हो, एक फोर्टी सेवन के का ज़रूरत होगा और दोनों हंड्रेड के का, ठीक है, देख सकते हो। तो उसके बाद ज़रूरत होगा Power Supply. तो यहाँ पे Power Supply देने के लिए आप लोग को टू या थ्री एम्पेयर का ट्रांसफार्मर ज़रूरत होगा। तो फ्रेंड्स ये जो बोर्ड है इसके लिए कौन सा कौन सा ट्रांसफार्मर बेस्ट होगा उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो लेके आऊँगा बहुत जल्दी। तो देख सकते हो यहाँ पे एक बारह ज़ीरो और बारह ज़ीरो बारह का एक ट्रांसफार्मर है जो सेवन वायर का है, ठीक है। तो ये ट्रांसफार्मर यूज़ कर रहा हूँ टू एम्पेयर का। और फ्रेंड यहाँ पे जो इनपुट देने के लिए यहाँ पे एक छोटा सा ब्लूटूथ मॉड्यूल का मैं यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे आप जो ऊपर स्क्रीन में देख सकते हो ये वाला जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है और इसका भी यूज़ कर सकते हो, बहुत बढ़िया होगा। तो लेकिन मैं फ़िलहाल ये वाला ब्लूटूथ मॉड्यूल यूज़ कर रहा हूँ। और ऐसे ही आप जो जो स्पीकर यूज़ करने वाला हो वो स्पीकर आप यूज़ कर सकते हो। तो मैं सिंपली से एक सिक्स, सिक्स इंच और एक फोर इंच का दोनों स्पीकर यूज़ कर रहा हूँ। तो सबसे पहले अभी आते हैं वायरिंग पे, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर को साइड कर लेते हैं और अभी जो हमारा सबसे पहले जो पोटेंशियल मीटर है इसको कनेक्शन कर लेना होगा। तो उसके बाद सबसे पहले थियोरेटिकल बता देता हूँ कहाँ पे कौन सा चीज़ लगेगा। तो देख सकते हो ये हो गया हमारा मेन बोर्ड, देख सकते हो बहुत सारे वायर है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा हुआ है टी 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 और यहाँ पे बी बी बी, यहाँ पे फिर टी टी टी, यहाँ पे बी बी बी। तो यहाँ पे जो टी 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 करके तीनों वायर है यहाँ पे देख सकते हो ब्लैक, रेड और येलो, ठीक है। तो और यहाँ पर भी सेम जो टी टी करके है यहाँ पे ब्लैक, रेड और येलो चार मतलब छः वायर है। तो ये हो गया हमारा ट्रैवल का मेन मतलब पोटेंशियल मीटर में जाएगा ट्रैवल का सिक्स वायर। और फ्रेंड्स और एक आ, मतलब बात है कि ये जो हमारा पोटेंशियल मीटर है डुअल चैनल का है, ठीक है। सबसे पहले आ, मतलब बोलना भूल गया था, यहाँ पे डुअल चैनल का पोटेंशियल मीटर आप लोग को ज़रूरत होगा। तो यहाँ पे सिंपली से देख सकते हो ट्रिपल यहाँ पे टी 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 करके है, यहाँ पे टी टी करके, मतलब ट्रैवल का सिक्स वायर हो गया एक आ, मतलब पोटेंशियल मीटर के लिए। यहाँ पे बी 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 करके, यहाँ पे बी बी करके है, मतलब यहाँ पे जो बेस का जो पोटेंशियल मीटर कनेक्शन होगा, यहाँ पे देख सकते हो जो ग्रीन ब्लू और वाइट कलर वायर है, यहाँ पर भी सेम ग्रीन ब्लू और वाइट कलर का वायर है। तो सिंपली से ये वाला ये सिक्स वायर हो गया हमारा और एक पोटेंशियल मीटर के लिए। और फ्रेंड्स पीछे की तरफ देखोगे यहाँ पे आप लोग को फिर से वायर देखने को मिलेगा, यहाँ पे रेड ब्लैक और यहाँ पे येलो। तो इस तरह से दो वायर ऐसे सिक्स वायर आप लोग को देखने को मिलेगा। यहाँ यहाँ पे देख सकते हो ये जो कनेक्शन है इधर से यहाँ पे पॉइंट किया हुआ है, यहाँ पे सिक्स फाइव और यहाँ पे फोर और सेवन एट नाइन यहाँ पे जो वायर का कनेक्शन है ये वाला छः छः वायर का। तो ये हो गया हमारा मेन Volume का पोटेंशियल मीटर का कनेक्शन, ठीक है। ऊपर से फ्रेंड्स ये वाला जो दो वायर है, ये वाला दो दो वायर, ये वाला देख सकते हो, यहाँ पे नंबर है सेवनटीन और सिक्सटीन। तो ये हो गया हमारा एक स्पीकर के लिए। और यहाँ पे फोर्टीन और फोर्टीन और फिफ्टीन का जो दो वायर है, यहाँ पर दो सकते हो दो वायर, ये दोनों वायर हो गया हमारा दूसरा वाला स्पीकर के लिए, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो हमारा इनपुट मतलब जहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्शन होगा वो वाला देख सकते हो, ये वाला जो अलग से एक वायर करके वायर दिया हुआ है, तो देख सकते हो ये वाला हो गया ग्राउंड और यहाँ पे राइट और लेफ्ट, ठीक है। और ऊपर से फाइव वोल्ट आउटपुट लेने के लिए यहाँ पे देख सकते हो सेवन एट जीरो फाइव का एक IC है, देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरह से यहाँ पे एक सेवन एट जीरो फाइव का एक IC है। और इसका आउटपुट आपको ये बारह और तेरह नंबर जो हमारा पॉइंट है, यहाँ पे रेड और ब्लैक कलर का वायर है, ठीक है। तो इस दोनों या वायर से आप लोगों को फाइव वोल्ट आउटपुट मिल जाएगा ब्लूटूथ के लिए। तो पूरा ऐसे थियोरेटिकल तो बता दिया, और अभी करने वाला है कि इसको प्रैक्टिकल। हाँ, तो फ्रेंड सबसे पहले जो हमारा ट्रैवल वाला जो कनेक्शन है, मतलब पोटेंशियोमीटर में जो कनेक्शन होगा वो सबसे पहले कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो जो टी टी करके है, यहाँ पे तीनों टी है, तो इसका सबसे पहले देख सकते हो ब्लैक है, रेड है और येलो है। तो सेम उसी तरह से ये वाला जो, और सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास जो हंड्रेड के ओम्स का जो पोटेंशियल मीटर है ये वाला ले लेंगे, बाकी दोनों का भी साइड कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहले ऊपर वाला जो है यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, ये वाला जो वायर है टी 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 करके जो ये वाला, तो इसको हमारा जो ऊपर वाला चैनल है, दोनों चैनल ऊपर में भी लगा सकते हो नीचे भी लगा सकते हो, ऐसे कोई बात नहीं। तो ऊपर वाला चैनल में आप इस तरह से जो सेम उसी तरह से यहाँ पे मिडिल में जो रेड है तो मिडिल में रेड और लेफ्ट साइड में ब्लैक है ब्लैक है और राइट साइड में येलो तो येलो है। तो सेम इसी तरह से यहाँ पे सोल्डरिंग कर लेंगे। तो चलो इसको कर लेते हैं। हाँ, तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे तीनों वायर बहुत ही अच्छे तरह से सोल्डरिंग कर दिया। अभी दूसरा जो ट्रिबल वाला पॉइंट है सेम उसी तरह से यहाँ पर भी ब्लैक येलो रेड और येलो वाला वायर है, तो नीचे वाला जो चैनल है यहाँ पर भी सेम उसी तरह से लगा देंगे, ब्लैक के नीचे ब्लैक और रेड के नीचे रेड और येलो के नीचे येलो।
तो चलो इसको भी लगा लेते हैं। तो फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो पहला वाला जो ट्रिवल वाला जो कनेक्शन था पोटेंशियल मीटर का, तो ये कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो अभी क्या हमारा बेस वाला जो पॉइंट है इसको भी कर लेंगे सेम उसी तरह से। तो, तो यहाँ पर भी हमारा हंड्रेड के ओम्स का जो पोटेंशियल मीटर है इसको ले लेंगे और यहाँ पे देख सकते हो वाइट, ब्लू और ग्रीन कलर का है। तो सेम उसी तरह से यहाँ पर भी पोटेंशियल मीटर का जो ट्रिवल वाला पॉइंट था सेम उसी तरह से यहाँ पर भी सिक्स वायर कनेक्शन कर लेंगे, ठीक है। चलो आ, तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे हमारा बेस और ट्रिवल वाला दोनों पॉइंट मतलब पोटेंशियल मीटर कनेक्शन हो गया। अभी हमारा जो मेन Volume का है वो अभी कर लेंगे, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पर आ, यहाँ पे तीन वायर और यहाँ पे तीन वायर पहले से कनेक्शन किया हुआ है। यहाँ पे नंबर देख सकते हो सेवन एट नाइन और यहाँ पे फोर फाइव सिक्स। तो यहाँ पे जो देख सकते हो सेम उसी तरह से यहाँ पर ब्लैक वायर एक साइड में, मतलब ग्राउंड वाला एक साइड में। तो इसके लिए मैं यूज़ में ले रहा हूँ यहाँ पे फोर्टी सेवन के ओम्स का पोटेंशियल मीटर, ठीक है। तो सेम उसी तरह से यहाँ पे ब्लैक वाला वायर लेफ्ट में, फिर येलो, फिर रेड और सेम उसी तरह से ये दोनों मतलब तीनों वायर यहाँ पे लग जाएगा, ठीक है, यहाँ पे। तो चलो ये वाला छः वायर यहाँ पे लगा लेते हैं। हाँ तो फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो तीनों पोटेंशियल मीटर का जो कनेक्शन है ये कंप्लीट हो गया है। अभी क्या करना होगा, अभी हमारा जो इनपुट वाला वायर है मतलब इनपुट वाला जो कनेक्शन है इसको कर लेते हैं। तो इनपुट देने के लिए यहाँ पे मैं सिंपली से ये जो छोटा वाला ब्लूटूथ जो मॉड्यूल है इसको यूज़ में ले रहा हूँ। तो ये वाला जो यहाँ पे सेवन एट ज़ीरो फाइव का जो IC है इसमें जो ये वाला देख सकते हैं बारह या तेरह नंबर जो दो नंबर का वायर है, यहाँ पे देख सकते हो ब्लैक कलर का वायर नेगेटिव ही होगा शायद, एक बार चेक कर लेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे जो दोनों यहाँ पे सेवन एट ज़ीरो फाइव का IC है, ठीक है, सेवन एट ज़ीरो फाइव का IC है। तो मिडिल वाला वायर होगा ग्राउंड, तो ग्राउंड वाला कनेक्ट होगा यहाँ पे थर्टीन पे। तो यहाँ पे ब्लैक वाला वायर होगा हमारा नेगेटिव और रेड वाला वायर हो गया पॉजिटिव फाइव वोल्ट। तो यहाँ पे फाइव वोल्ट ज़रूरत होगा तो नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों में लगा लेंगे, देख सकते हो ग्राउंड वीसीसी में पॉजिटिव और ग्राउंड में नेगेटिव। तो चलो ये दोनों में लगा लेते हैं। हाँ तो फ्रेंड देख सकते हो ब्लूटूथ का जो इनपुट है मतलब फाइव वोल्ट इनपुट ये तो कनेक्शन हो गया। और अभी बारी आते हैं मतलब ब्लूटूथ से आउटपुट और इस बोर्ड में इनपुट ऑडियो। तो देख सकते हो यहाँ पे जो तीनों वायर इस तरह से वायर है, यहाँ पे देख सकते हो ये, ये वाला रेड और ये वाला ब्लैक और ये वाला ग्राउंड, ठीक है। ये जो जाली करके मतलब नेट वाला, ये वाला ग्राउंड देख सकते हो और ये वाला राइट, यहाँ पे लेफ्ट। तो ये तीनों वायर है, इस तीनों वायर को ये वाला जो आ, मतलब ग्राउंड में जो ये वाला पॉइंट है, ग्राउंड वाला पॉइंट ये वाला, ठीक है, इसको लगाना होगा। और यहाँ पे राइट लेफ्ट ये वाला दोनों वायर है, ये दोनों वायर को यहाँ पे लगा देना होगा जो रेड और ब्लैक है। तो चलो इसको भी फटाफट लगा लेते हैं। हाँ तो फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो ब्लूटूथ मॉडल का जो कनेक्शन है ये भी कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, आप देख सकते हो।
ठीक है। अभी लास्ट में, आ, लास्ट में आते हैं यहाँ पे स्पीकर का और उसके बाद पावर सप्लाई का। तो स्पीकर वाला कनेक्शन कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं यूज़ में ले रहा हूँ, सबसे पहले बोला था यहाँ पे एक सिक्स, सिक्स इंच का एक स्पीकर ले रहा हूँ स्वीटॉन का, ये वाला हो गया एक स्पीकर, और दूसरा वाला एक फोर इंच का, ये वाला हो सैमकॉन का, ठीक है। ये दोनों स्पीकर यहाँ पे लगा लूँगा। तो सेम उसी तरह से यहाँ पर भी पॉजिटिव नेगेटिव कुछ है नहीं, तो ये दोनों येलो वायर ये वाला इसमें जाएगा और ये वाला दोनों येलो वायर इसमें जाएगा, ठीक है। तो चलो इस दोनों स्पीकर को भी कनेक्ट कर लेते हैं। हाँ, तो फ्रेंड्स यहाँ पे दो स्पीकर कनेक्ट हो गया। आ, तो फ्रेंड्स अभी बारी आती है कि पावर सप्लाई देने वाला कनेक्शन। तो यहाँ पे देख सकते हो एक डायोड है, ठीक है, एक डायोड देख सकते हैं, एक डायोड है। तो इस डायोड, डायोड का जो ये वाला पॉइंट हो गया, ये वाला पॉजिटिव और ग्राउंड वाला ग्राउंड, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यूज़ में ले रहा हूँ एक ट्रांसफार्मर, जो एक एक बारह ज़ीरो का ट्रांसफार्मर है, ये वाला बारह ज़ीरो का है और इस साइड एसी इनपुट है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई पॉजिटिव नेगेटिव नहीं है, तो सिंपली से ये वाला दोनों वायर यहाँ पे लगा देता हूँ, ठीक है, इस दोनों वायर के साथ सिंपली है। यहाँ पे जो डायोड वाला, जो मतलब डायोड से ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है डायोड से, तो ये वाला पॉजिटिव और ग्राउंड वाला ग्राउंड। और सिंपली से ट्रांसफार्मर का ये टू एम्पेयर का ट्रांसफार्मर है, तो यहाँ पे सो बारह जीरो का जो दो वायर है, ये दोनों वायर इस दोनों वायर में कनेक्शन हो जाएगा और यहाँ पे इनपुट पावर सप्लाई होगा, ठीक है। तो चलो इस दोनों को भी कनेक्ट कर लेते हैं। आ, तो फ्रेंड सारे कनेक्शन तो कंप्लीट हो गया है और अभी यहाँ पे लास्ट में हमारा जो पोटेंशियोमीटर है, इसका जो नॉब है, इस नॉब को यहाँ पे लगा लेंगे, ठीक है। तो चलो इस तीनों नॉब को यहाँ पे लगा लेते हैं फटाफट। तो देख सकते हैं यहाँ पे तीनों नॉब लग चुका है, ठीक है, तीनों नॉब। तो अभी बारी आते है टेस्टिंग का, मतलब साउंड किस, किस तरह से साउंड दे रहा है और हमारा कनेक्शन कंप्लीट हुआ कि नहीं, मतलब ठीक ठाक हुआ कि नहीं। तो चलो अभी इसको टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो पूरा कनेक्शन है कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पे दोनों स्पीकर लगा दिए, यहाँ पे हमारा ट्रांसफार्मर है, यहाँ पे बोर्ड है, यहाँ पे पोटेंशियल मीटर है, यहाँ पे ब्लूटूथ है, सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। तो अभी बारी आती है इसको टेस्टिंग करने का। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारा जो मेन पावर सप्लाई है, इस पावर सप्लाई को ऑन कर लेते हैं, मतलब ट्रांसफार्मर में पावर ऑन दे देते हैं, मतलब इनपुट दे देते हैं। देख सकते हैं जैसे पावर सप्लाई दे दिया, यहाँ पे ब्लूटूथ ऑन हो चुका है और यहाँ पे स्पीकर में थोड़ी बहुत साउंड आ गया। तो यहाँ पे एक फ़ोन ले लिया, फ़ोन में यहाँ पे जो ब्लूटूथ है इस ब्लूटूथ को ऑन कर लेते हैं। ब्लूटूथ ऑन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अवेलेबल डिवाइस में जब रिफ्रेश कर लेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे 3.0 BT करके ये जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है 3.0 BT है, तो इसको यहाँ पे पेयरिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे पेयर कर लेते हैं। तो देख सकते हैं जैसे ये कनेक्ट हो गया, यहाँ पे जो साउंड है स्पीकर में साउंड साउंड आ रहा है। तो अभी एक एन सी एस सॉन्ग लगाते हैं और देखते हैं किस तरह से साउंड देता है और यहाँ पे सारे कनेक्शन कंप्लीट मतलब ठीक ठाक हुआ कि नहीं वो भी देख लेते हैं। हाँ, तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक एन सी एस सॉन्ग लगा दिया, अभी एन सी एस सॉन्ग को प्ले करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे एन सी एस सॉन्ग प्ले हो गया, थोड़ी बहुत साउंड आ रहे हैं। तो सबसे पहले ये जो फ़ोन से यहाँ पे फुल मतलब साउंड को फुल कर लेते हैं, देख सकते हो। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे जो ब्लू कलर का नॉब लगा हुआ है ये वाला हमारा साउंड के लिए मतलब Volume के लिए, तो Volume को इंक्रीज करके देखते हैं।
तो अभी ट्रैवल वाला जो पॉइंट है इसको भी इंक्रीज करते हैं। अभी जो बेस वाला इस बेस को भी करते हैं। अभी साउंड को इंक्रीज करते हैं। हाँ तो फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो गाना है बहुत ही अच्छे तरह से मतलब चल रहा है और इस amplifier के द्वारा। और यहाँ पे जो हमारा तीनों पोटेंशियल मीटर है ये भी बहुत ही अच्छे तरह से काम कर रहा है। तो फ्रेंड देख सकते हो कुछ इस तरह से ये जो हमारा 4440 जो amplifier बोर्ड है इसके साथ यहाँ पूरा कनेक्शन किया जाता है। और यहाँ पे देख सकते हो दोनों स्पीकर भी बहुत ही अच्छे तरह से वर्क कर रहा है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कुछ यहाँ तक था। वीडियो फ्रेंड्स अच्छा लगा तो फ्रेंड वीडियो को लाइक कर सकते हो, नहीं लगा तो फ्रेंड डिसलाइक कर सकते हो। डिसलाइक क्यों कर रहे हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद जय भारत।